तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये है मेरा laptop जिसमें कि हार्ड डिस्क ड्राइव लगा हुआ है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में HDD बोलते हैं। और इसमें मतलब मैं जा रहा हूँ लगवाने के लिए SSD, जिसको बोलते हैं सॉलिड स्टेट ड्राइव, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है और SSD जो है बहुत ज़्यादा फास्ट काम करता है और बैटरी भी वो कम कंज्यूम करता है, ठीक है। तो अभी मैं इसका स्पीड दिखा देता हूँ कि इसमें क्या होता है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ऑन का बटन दबा दिया है और ये ऑन हो रहा है। तो पूरा ऑन होने में कितना टाइम लगता है इसमें आप देख सकते हैं। इसमें हार्ड डिस्क ड्राइव लगा हुआ है अभी, अब मैं लगवाने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो जगह है ये डिस्क ड्राइव का, यहाँ पे चेंज करके वो सेट कर देगा तो और उसको निकाल देगा, यानी कि फिर हम दोबारा इसमें डिस्क नहीं लगा पाएंगे, है ना। तो देखते हैं अभी तक ये अभी ऑन हो गया। तो चलिए ट्राई करते हैं। हाँ, तो ये अभी ऑन हो चुका है, है ना। और सच बताऊं तो बहुत ज़्यादा अभी <laughs> मेरे को लगा कि फास्ट है। तो चलिए इसको हम पासवर्ड एंटर करते हैं। तो खुलने में देख रहे हैं मतलब टाइम लगता है यार बहुत ज़्यादा। अब एक दो बार रिफ़्रेश करके हम देखते हैं, ठीक है। और यार ये तो हमेशा ही अपडेट के लिए मांगता ही रहता है, क्या ही बताएं आपको। अभी अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा फास्ट चल रहा है, पता नहीं किसको क्या हो गया। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ये भाई फास्ट काम कर रहा है। ऐसा ही हमेशा काम करता तो शायद ज़रूरत नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी मैं लगाने जा रहा हूँ। मतलब क्या ही बताऊँ, बहुत स्लो काम करता है यार। कुछ भी अगर काम करते हैं तो एकदम बेकार लगता है। थोड़ा शोर हो रहा है बाहर, खैर कोई बात नहीं। अब मैं जा रहा हूँ, दुकान जाऊँगा और उसमें लगवाऊँगा। दो सौ चालीस जी बी का आता है, आ, उसको मैं लगवाऊँगा, लगभग ढाई से तीन हज़ार रुपये पड़ता है। तो देखते हैं क्या होता है। तो ये जो मैंने आपको बताया था ना, यहाँ पे ये जो डिस्क है इसको मैं निकाल कर दिखाता हूँ। अरे भाई निकल जा। ये चीज़ यहाँ पे ये चीज़ मतलब हटा दिया जाएगा और फिर यहीं पे लगाएगा SSD को। तो देखते हैं क्या होता है, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस टाइप से काम करता है, कितना फास्ट होता है। तो अभी के लिए यहाँ हम ब्रेक लेते हैं और फिर लगवा करके आते हैं। तो फ्रेंड्स अब हमने लगा लिया है अपने laptop में SSD, और अब ये है कि बहुत ज़्यादा तेज़ चलने लगा है, मेरे को फील होने लगा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि किस टाइप से क्या हुआ है। थोड़ा चेंजिंग यहाँ पे देख सकते हैं बाहर से, आपको यहाँ पे दिख रहा है ये साइड में, ये यहाँ पे अलग चीज़ मतलब एक लगा है, इसका मतलब कह सकते हैं एक ऊपर से कवर लगाया गया और इसमें लगा हुआ है आपका SSD. तो देख सकते हैं ये जो मेरा सी ड्राइव था ये इसको निकाल दिया गया है, ठीक है। ये laptop में लगा रहता है, इसको निकाल दिया और यहाँ पे आ, लगा दिया गया। तो मैं आपको बता देता हूँ कि हुआ कैसे। आ, सबसे पहले आप इसका स्पीड देख लीजिए कि क्या है, और उसके बाद मैं सारा कुछ बताता हूँ आपको। तो ये मैंने प्रेस किया और ये बूट हो रहा है, तो देखते हैं कितना होता है फास्ट। उससे मेरे को काफ़ी मतलब फास्ट फील हुआ। तो ये बूट हो चुका है और दोनों को एक साथ फिर हम करके देखते हैं, फिर उसमें पता चलेगा कि क्या है नहीं है। और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, मेरे को दो SSD दिया गया था, तो ये सब देख सकते हैं। एक है ये आरवेक्स का है और दूसरा डब्ल्यू डी का मिला था, ठीक है। तो डब्ल्यू डी का जो है उसका मतलब अट्ठाईस सौ रुपया ले रहा था और आरवेक्स का छब्बीस सौ रुपया बोला। तो भाई हम सोचे चलो सस्ता ही ले लेते, दोनों का तीन साल वारंटी दिया हुआ है तो हम यही ले लिए। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे जब laptop आपका खुलता है तो किस प्रकार से होता है। तो laptop खुलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका सी डी ड्राइव, और सी डी ड्राइव को फिर यहाँ से निकाल दिया जाता है और यहाँ पे इसका देख सकते हैं ये इसका एक मतलब इसके अंदर में लगाया जाता है SSD, ठीक है। तो ये एक सपोर्टर टाइप से कह सकते हैं, क्योंकि आ, बहुत मेरा पुराना laptop है तो इसमें स्पेस नहीं दिया गया है। आजकल अगर आप laptop लेते हैं तो उसमें SSD के लिए या अगर आप एक्सटर्नल और एक्स्ट्रा बढ़ाना चाहते हैं, अपना हार्ड डिस्क बढ़ाना चाहते हैं या एक्सटर्नल लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे लगा सकते हैं, इस टाइप से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा तो स्पेस नहीं दिया हुआ था, तो क्या किया सी ड्राइव को हटा दिया और यहाँ पे उसको फिट कर दिया। तो इस टाइप से फिट होता है, उसके बाद फिर लग जाता है। तो उसके बाद स्पीड वगैरह देख सकते हैं कितना है, जो कि इसका विंडो का था सारा मैंने दो सौ चालीस जी बी जो भी था वो एक साथ सी ड्राइव में कर दिया है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा का पूरा जो है मतलब विंडो का पूरा देखभाल यही करने वाला है, तो पूरा फास्ट रन होगा। और बाकी जो मेरा था वन टी बी वो इधर साइड में है, मतलब इसमें कुछ भी हम स्टोरेज रख सकते हैं। तो ये मस्त है। अब स्पीड जो है ना मेरे को अच्छा लगने लगा है कि मतलब देर नहीं होता है और सही भी है। तो आप इसको ले सकते हैं, आप लगवा सकते हैं, बहुत ही मेरे को अच्छा लगा। और अच्छा रहेगा ना कि आप SSD और HDD दोनों साथ में लें, ताकि आपको थोड़ा सा पैसे भी कम खर्च होगा और स्पीड भी ठीक ठाक ही चलेगा। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और देख सकते हैं इधर मैंने स्टिकर लगाया हुआ है, ठीक है। तो इस स्टिकर का आपको पड़ जाता है सौ से डेढ़ सौ रुपया। तो जितना आपका दुकान वाला ले, मेरे को डेढ़ सौ ले लिया और मैं कुछ कर नहीं पाया। और जो ये हटा करके लगाता है ना, तो इसको चार सौ रुपया या तीन सौ जो भी आपसे ले सके, पाँच सौ भी ले सकता है, कोई गारंटी नहीं है। क्योंकि जिसमें हार्ड डिस्क का स्पेस मतलब कि SSD का स्पेस नहीं दिया हुआ रहता है, तो ये खोल करके उस जगह पे उसको लगाता है। तो इसका जो सपोर्टर होता है मतलब उसको आपको लग जाएगा चार सौ रुपये एक्स्ट्रा, यानी कि मेरे को पूरा पूरी तीन हज़ार रुपया उधर लग गया। और फिर विंडोज़ फॉर्मेट करके फिर से रीइंस्टॉल करवाया था, क्योंकि मेरा इसमें डॉस दिया हुआ है, तो मेरे को उसमें तीन सौ रुपया और ले लिया। तो समझ सकते हो कितना खर्च आया। तो टोटल कल पैंतीस सौ रुपया मेरा चला गया। तो बस मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।